Hello all and welcome back again to modern history series. Modern history के सीरीज़ में लास्ट क्लास में हम लोगों ने देख रखा था साइमन कमीशन के बारे में, और उस साइमन कमीशन के बाद में हम लोगों ने देखा था कि सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट यानी सॉल्ट सत्याग्रह स्टार्ट कर दिया गया था। सॉल्ट सत्याग्रह के बाद में अल्टीमेटली जितने बड़े-बड़े लीडर्स थे उनकी अरेस्ट हो जाती है और अरेस्ट होने में Gandhi जी भी सबसे पहले अरेस्ट कर लिए जाते हैं। अल्टीमेटली ये जो सीडीएम मूवमेंट था वो देश के अलग-अलग पार्ट में फिर फैल गया था, जैसे कि नॉर्थ वेस्ट में खान अब्दुल गफ्फार खान वहाँ पे लीड कर रहे थे। इसी तरीके से बिहार में फिर हो रहा था छतरपुर, बुंदेलखंड, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटका, नॉर्थ ईस्ट, हर जगह पर लगभग लगभग जो है ये स्प्रेड हो चुका था। इस स्प्रेड होने में साथ ही साथ में जो पूरे इंडिया में ये स्प्रेड हो गया था, जिसके कारण से जो ब्रिटिशर थे उनको कहीं ना कहीं एक टेंशन आ गई थी। इसके अलावा जितनी भी कमेटीज़ थी, Simon commission and all that, इन सब की भी ब्रिटेन में जा कर के रिकमेंडेड जो रिपोर्ट थी वो भी आ चुकी थी। तो कहीं ना कहीं एक दबाव आ गया था ब्रिटिश इंडियन, अ, पीपल के ऊपर में, यानी कि जो ब्रिटिश इंडिया है उसके ऊपर में एक दबाव आ गया था कि अब हमें कुछ ना कुछ एक रास्ता निकालना होगा, जिसके कारण से अल्टीमेटली, जिसके कारण से अल्टीमेटली Round Table Conference कराए जाते हैं। और इस Round Table Conference का मतलब क्या था कि यहाँ पर इंडिया में जो भी कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स करने हैं उनको किस तरीके से लेकर के आना है। तो इंडिया की जो कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स हैं उनके बारे में बेसिकली डिस्कशन यही होना था इस Round Table Conference में। ध्यान रखने वाली बात यह है कि जब ये Round Table Conference स्टार्ट हो रही है उस समय सीडीएम मूवमेंट अपने चरम पे है और यहाँ पर जो हमारे Gandhi जी हैं उनकी अरेस्ट हो चुकी है। तो Gandhi जी की अरेस्ट का मतलब कि कांग्रेस इस समय इनएक्टिव हो रखी है, तो कांग्रेस यहाँ पर इनएक्टिव है। हम लोग बातें करेंगे इस सेशन में Round Table Conference के बारे में, और इसी राउंड टेबल के दौरान में ही एक इंपॉर्टेंट चीज़ होती है जिसे हम लोग बोलते हैं Poona Pact. तो Poona Pact के बारे में भी हम लोग बातें करेंगे और अल्टीमेटली देखेंगे जो प्रोविंस में इलेक्शंस हुए थे उस इलेक्शन में क्या कुछ हुआ था और क्या इलेक्शन का रिजल्ट भी रहा था। तो सबसे पहले शुरू करते हैं हमारे सेशन को Round Table Conference के साथ में। Round Table Conference का जो बेसिक है वो ऑलरेडी आप लोग समझ गए हैं कि यहाँ पर जो साइमन कमीशन की रिपोर्ट है, ये साइमन कमीशन की रिपोर्ट कहीं ना कहीं जो है ब्रिटेन में इसकी जो रिपोर्ट थी वो जा कर के अब इस पर डिस्कशन के लिए एक दबाव पड़ रहा था। इसके अलावा सीडीएम मूवमेंट अपने चरम पे था, जिसके कारण से अगेन सीडीएम मूवमेंट और जो ये इसका स्प्रेड हो रखा था उसकी भी चर्चाएँ बहुत ज़्यादा हो गई थी, क्योंकि अभी हम लोगों ने देखा कि जो, अ, this web Muller थे इन्होंने धारसना को बहुत ज़्यादा जो है वो कवर किया था और धारसना के कारण से अल्टीमेटली बाहर के कंट्रीज़ में भी एक दबाव पड़ रहा था और इस कारण से अल्टीमेटली, अ, इस Round Table Conference को ऑर्गेनाइज कराने की जिम्मेदारी अब ब्रिटिशों के कंधे पर आ चुकी थी। तो अल्टीमेटली जो फर्स्ट Round Table Conference होती है, this is first Round Table Conference होती है। ऑब्वियसली सारी की सारी जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेज है वो लंदन में ही होंगी। तो ये होती है हमारी फर्स्ट, एक सेकेंड, यस, तो यहाँ पर होती है ultimately first round table conference और ये होती है आपकी 12 नवंबर नाइनटीन, बारह नवंबर nineteen twenty, nineteen, this, thirty से अल्टीमेटली ये चलती है आपकी 13 जनवरी 1931 तक के लिए। तो शुरुआत तो 1930 में ही हो जाती है। अब ये देखिए लंबा प्रोसेस है, अच्छा खासा यहाँ पर डिस्कशन होगा और एक तरीके से कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म की बातें हो रही हैं। तो कॉन्स्टिट्यूशनल, अगर कहीं पर कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म किया जा रहा है तो ऑब्वियस सी बात है इट विल टेक टाइम, तो यही टाइम लेना था। यहाँ पर अगर पार्टिसिपेशन के बारे में बात किया जाए कि किस किस ने पार्टिसिपेट किया था, तो एक बात तो आपको साफ-साफ समझ में आ रही है कि जितने भी कांग्रेस मेंबर हैं वो सारे लोग तो अरेस्ट हो चुके हैं और साथ में ये लोग बायकॉट भी कर रखे हैं। तो बायकॉट करने के कारण से कांग्रेस में यहाँ पर कोई भी एज अ कांग्रेस मेंबर नहीं यहाँ पर आया था, तो यानी कांग्रेस के जो भी मेंबर थे वो नहीं आए थे। इसके अलावा अगर बात किया जाए तो इंडियन लिबरल पार्टी आई थी, तो इंडियन लिबरल पार्टी आ रखी थी, ठीक है। इंडियन लिबरल पार्टी तेज बहादुर सप्रू वाली है, ध्यान रखिएगा। इसके अलावा दलित्स का रिप्रेजेंटेशन था, यानी कि हमारे Ambedkar साहब भी आकर के यहाँ पर पार्टिसिपेट करेंगे। इसके अलावा मुस्लिम लीग ने पार्टिसिपेशन किया था, तो मुस्लिम लीग का पार्टिसिपेशन आ जाएगा। इसके अलावा हिंदू महासभा भी, देखिए हिंदू महासभा हर उस जगह पे जाएगी जहाँ पर मुस्लिम लीग जा रही है, तो हिंदू महासभा भी पार्टिसिपेट की हुई थी, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर ट्रेडर्स और जो प्रिंसली स्टेट वाले लोग थे वो लोग आए थे, traders, merchants and princely state के लोग आ रखे थे, ठीक है। अब यहाँ पर अगर मेंबर्स में बात किया जाए, ये तो हो गई पार्टी। मेंबर्स में अगर देखा जाए तो लिबरल पार्टी से तेज बहादुर सप्रू आ रखे थे, तो तेज बहादुर सप्रू ने इस मीटिंग को ज्वाइन किया था। इसके अलावा चमन लाल थे, दिस इज चमन लाल, चमन लाल थे, ठीक है। इसके अलावा हमारे एक मोहम्मद अली थे, इन्होंने पार्टिसिपेट किया था। जिन्ना थे, मोहम्मद अली जिन्ना अलग है और मोहम्मद अली अलग है, तो जिन्ना जी भी पार्टिसिपेट किए थे। इसके अलावा एक साहब थे जिनका नाम था जयकर, जयकर ने भी पार्टिसिपेट किया था। मुंजे ने पार्टिसिपेट किया था। फिर हमारे दिस, Ambedkar ने किया था, दिस इज़ Ambedkar हो जाएंगे, ठीक है। तो इन लोगों ने बेसिकली पार्टिसिपेशन किया हुआ था इस फर्स्ट Round Table Conference में। लेकिन अब यहाँ पर सीन ये होता है कि कांग्रेस सबसे बड़ी पार्टी बेसिकली जो इंडिया का एक तरीके से रिप्रेजेंटेशन कर रही है वही जब एब्सेंट है तो इस फर्स्ट Round Table का कोई भी रिजल्ट नहीं निकल के आएगा। तो यहाँ पे एक तरीके से बोल सकते हैं कि कोई भी इसका रिजल्ट नहीं निकलता है। लेकिन एक बात इरविन को समझ में आ जाती है कि ऐसा है Gandhi जी को हमें मनाना पड़ेगा, अगर हम Gandhi जी को नहीं मनाएंगे तो कांग्रेस नहीं आएगी, और अगर कांग्रेस नहीं आएगी तो बिना कांग्रेस के कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म ये हम लोग सोच भी नहीं सकते हैं।
तो कहीं ना कहीं लोगों के मन में आ गया था। तो और प्लस साथ में जो बाकी लोग हैं, ये जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं, इन लोगों के मन में भी आ रखा है यार Gandhi जी अगर नहीं रहेंगे तो ऑब्वियसली यहाँ पर जो दबाव है वही नहीं बन पाएगा, और, और Gandhi जी को सपोर्ट में लेना, कॉन्फिडेंस में लेना यह ज़रूरी भी था। तो इस कारण से अल्टीमेटली हुआ ये कि यहाँ पर जो लोग भी हैं, ये जो पार्टिसिपेट किए हुए मेंबर्स हैं, इन लोगों ने ही बल्कि Gandhi और इरविन को एक टेबल पर लाने के लिए अल्टीमेटली काम करना शुरू कर दिया। तो Gandhi और इरविन को एक टेबल पर लाने वाले ऑब्वियस ही बात है इन्हीं लोगों में से कोई ना कोई होंगे। तो इनमें से थे जयकर थे, श्रीनिवास थे, this is Srinivas, ठीक है। इसके अलावा आपके तेज बहादुर सप्रू हो गए, this is one second spelling mistake यहाँ पर हो गई है, यस, तो तेज बहादुर सप्रू आ जाते हैं। इन लोगों ने इस पूरी की पूरी मीटिंग को अरेंज कराया था, यानी कि Gandhi और इरविन को एक टेबल पर लेकर के आया था। Gandhi और इरविन के बीच में ये जो टेबल या फिर कह लीजिए कि आपस में जो भी डिस्कशन या जो भी बातें हो रही हैं, सरोजनी नायडू ने यहाँ पर कहा था, सरोजनी नायडू ने ये बोला कि देखिए, अ, दिस दो मॉन्क जो है, नायडू हो गए, ठीक है, दो मॉन्क जो है बेसिकली ये लोग आपस में अब डिस्कशन कर रहे हैं। तो दो मॉन्क की यहाँ पर इन लोगों ने, मतलब सरोजिनी नायडू ने इन्हें नाउन दिया था, एक तरीके से इन्हें प्रोनाउंस किया था। अगर बात किया जाए कि आखिर में इन दोनों लोगों के बीच में डिस्कशन में आखिर में आया क्या, as part of the conclusion क्या चीज़ निकल के आती है, तो सब, सबसे पहली जो कंक्लूजन है वो ये है कि सीडीएम को आप फ़ौरन पहले आप बंद कर दीजिए। तो सीडीएम को स्टॉप करने की बातें कहेंगी, चलो ठीक है कोई बात नहीं। Gandhi जी के द्वारा कहा क्या गया, इन्होंने कहा कांग्रेस अब क्या करेगी, कांग्रेस अब अल्टीमेटली जो अगला कॉन्स्टिट्यूशनल मतलब कि कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म के लिए ये Round Table Conference को एक्सेप्ट करेगी या उसमें जाएगी, पार्टिसिपेट करेगी। तो कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म में ये पार्टिसिपेशन आएगा। अब इस कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म में बातें क्या-क्या करेंगे, ये बातें करेंगे फेडरेशन को लेकर के, यानी कि जो साइमन कमीशन जिस जिस चीज़ पर रिपोर्ट बनाया था उसी पर हम लोग डिस्कशन के लिए मतलब Gandhi जी ने एग्री कर लिया, जैसे कि फेडरेशन हो गया। इसके अलावा रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट के लिए बातें हो गई। इस रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट के अलावा जो डिफेंस है उसको लेकर के, फॉरेन अफेयर को लेकर के और फाइनेंस को लेकर के, इन सब चीज़ों को लेकर के डिस्कशन के लिए कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म के लिए बातें हो गई कि चलो ठीक है, हम जो है अल्टीमेटली जो सेकेंड Round Table Conference होगा उसमें कांग्रेस पार्टिसिपेट करेगी। तीसरी जो बातें हो गई वो है पॉलिटिकल प्रिजनर्स को लेकर के। तो पॉलिटिकल प्रिजनर के लिए यहाँ पर बातें हुई कि ऐसा है जो भी नॉन वायलेंट एक्टिविटी में इन्वॉल्व था उसे आप फ्री कर दीजिए। अब देखिए यहाँ पर थोड़े से इश्यूज आते हैं, कई सारी बातें आती हैं कि जो हमारे भगत सिंह थे, भगत सिंह को यहाँ पर जो है फ्री कराया जा सकता था, भगत सिंह को लेकर के कोई बातें नहीं हुई, या फिर कहीं ना कहीं Gandhi जी भगत सिंह के विरोध में थे। तो देखिए ये बातें पूरी तरीके से अभी क्लियर नहीं है, क्योंकि ये जो डिस्कशन हुई थी उस डिस्कशन की कोई कॉपी नहीं है। और इनफैक्ट हम ये नहीं बोल सकते हैं कि Gandhi जी ने भगत सिंह को सपोर्ट नहीं किया या Gandhi जी ने भगत सिंह के प्रोटेक्शन के लिए कोई काम नहीं किया। इनफैक्ट बहुत सारी ऐसी बातें होती हैं जहां पर भगत सिंह के सपोर्ट में Gandhi जी खड़े भी रहते हैं। सो कई सारे ऐसे लिटरेचर्स हैं, नॉवेल्स हैं जो ये सपोर्ट करती हैं, कहती हैं कि Gandhi जी के, Gandhi जी ने भगत सिंह का सपोर्ट किया था। लेकिन again there are again some misunderstandings, और कोई अगर रिजल्ट नहीं निकलेगा तो ऑब्वियस सी बात है इस पर बातें कई सारी बन जाएंगी। तो अल्टीमेटली होता यही है कि यहाँ पर नॉन वायलेंट एक्टिविटीज़ में जो भी इन्वॉल्व रहते हैं उसे फ्री कर दिए जाने पर सहमति बन जाती है। चौथा पॉइंट रहता है कि जो भी सॉल्ट टैक्स है वो सॉल्ट टैक्स वगैरह अब अबॉलिश कर दिया जाएगा, यानी कि जो सीडीएम है उसके अचीवमेंट के तौर पर सॉल्ट टैक्स माफ़ कर दिया जाएगा। इसके अलावा जो बाकी लैंड टैक्स वगैरह हैं इनको भी रिड्यूस करने की बातें कर दी गई थी कि ठीक है इसको भी हम लोग रिड्यूस कर लेंगे, इसके बारे में भी हम देखेंगे। और इस तरीके से यहाँ पर एक बात निकल करके आई कि Gandhi जी इनने ये कहा था कि देखो Gandhi तो मर सकता है, मतलब कई सारे मूवमेंट होंगे, कई सारे तरीके आएंगे, कई सारे प्रोटेस्ट होंगे, तो Gandhi मर सकता है, लेकिन जो आइडियोलॉजी ऑफ the Gandhi है, जो गांधीवाद है, वो कभी नहीं मर सकता है। That is the satyagraha. सत्याग्रह कभी नहीं मर सकता है। और इसी वजह से यही वो सत्याग्रह था जहां पर ब्रिटिश को, ब्रिटिश और इंडियंस अब सीधे सीधे वन टू वन टॉक कर रहे थे। क्योंकि अगर देखेंगे राउंड टेबल से पहले क्या हो रहा था, हम कांग्रेस के लोग भीख मांग रहे थे कि हमें ये दे दो वो दे दो, और अल्टीमेटली ब्रिटिश को फ़र्क भी नहीं पड़ रहा था कि हमें क्या करना है। तो इस तरीके से अगर देखा जाएगा तो ये पहला ऐसा सत्याग्रह का बोल सकते हैं अचीवमेंट था कि अब इंडियंस और ब्रिटिश ये दोनों सामने सामने आ गए थे, वो भी राउंड टेबल पर, जहां पर कोई भी बंदा अपने आप में सुपीरियर नहीं है, दोनों ही अपने आप में जो होता है बराबर बराबर की हिस्सेदारी करके रखे हुए हैं। तो अपने आप में बहुत बड़ी अचीवमेंट थी। इस राउंड टेबल को हम एक बहुत बड़ी अचीवमेंट के तौर पे देख सकते हैं। अब इस Gandhi Irwin समझौता के बाद में, इस पैक्ट के बाद में अल्टीमेटली क्या होता है, सेकेंड राउंड टेबल जो है वो ऑर्गेनाइज की जाती है। तो this is second round, this is second round table conference, ये अरेंज की जाती है। अब ये जो सेकेंड राउंड टेबल है ये स्टार्ट होती है सेवनटीन्थ सितंबर 1931 से और ये जाती है फर्स्ट दिसंबर 1931 तक। तो ये भी एक काफ़ी लंबी डिस्कशन है। यहाँ पर देखा जाए अगर कि अच्छा एक चीज़ और, इस समय जो इंडिया है उसमें सेक्रेटरी कौन रहते हैं, सेक्रेटरी ऑफ the state होते हैं ना, तो इस समय सैमुअल होर रहते हैं। तो this is Samuel होर रहते हैं, ठीक है, ये जो होता है इसके सेक्रेटरी रहते हैं। एग्जामिनेशन में हो सकता है पूछा चल, पूछ लिया जा सकता है, इसलिए ध्यान रखिएगा। अगर बात किया जाए इसमें पार्टिसिपेंट्स कौन-कौन थे, कौन-कौन लोग पार्टिसिपेट किए थे, तो पार्टिसिपेंट के तौर पर एक तो कांग्रेस आएगी ही आएगी, क्योंकि अब तो भाई पैक्ट हो गया है, तो कांग्रेस आ गई, कोई दिक्कत नहीं है।
कांग्रेस से अच्छा पहले एक बार काम करते हैं, सब लोगों को लिख लेते हैं, फिर इसके बाद से पार्टिसिपेशन देखेंगे। इसके अलावा ट्रेड यूनियंस वगैरह आई थी, तो ट्रेड यूनियंस वगैरह, हालांकि ये तो पहले भी आ रखी थी। अब इस ट्रेड यूनियन में जैसे कि एक फिक्की थी जो इसमें पार्टिसिपेट की थी। इसके अलावा हिंदू महासभा हो गई, हिंदू महासभा ने भी पार्टिसिपेशन किया ही किया था। इसके अलावा मुस्लिम लीग ये भी पार्टिसिपेट करेगी ही करेगी, है ना, तो ये लोग पार्टिसिपेट करेंगे ही करेंगे। इसके अलावा बाकी Ambedkar साहब तो करेंगे ही करेंगे, Ambedkar का मतलब दलित पार्टी करेगी ही करेगी, so this is Dalit party भी कर रही है। बाकी इंडियन लिबरल पार्टी ये पहले भी की थी तो अभी भी करेगी ही करेगी, इंडियन लिबरल पार्टी इन लोगों ने किया था, ठीक है। अब देखें आखिर में कौन-कौन से मेंबर थे। कांग्रेस की तरफ से कांग्रेस को रिप्रेजेंट करते हुए गए थे हमारे Gandhi जी। इस ट्रेड यूनियन को लेकर के जो फिक्की थी इसके मेंबर थे उस समय घनश्याम दास, तो घनश्याम दास, ठीक है, बिरला, इन्होंने पार्टिसिपेट किया था। इसके अलावा अगर बात किया जाए हिंदू महासभा में किसने पार्टिसिपेशन किया था तो मदन मोहन मालवीय और साथ ही साथ में एनी बेसेंट आई थी इनके साथ में, तो एनी बेसेंट भी हिंदू महासभा की मेंबर बन करके आई थी, ठीक है। तो ये हो गया। बाकी मुस्लिम लीग से तो खैर मोहम्मद अली और जिन्ना ने किया ही किया था, तो this is Mohammad Ali और फिर जिन्ना, इन दोनों लोगों ने किया था। दलित पार्टी से हमारे Ambedkar साहब आ गए थे, तो Ambedkar साहब यहाँ पर आ जाएंगे। लिबरल पार्टी से तेज बहादुर सप्रू, ये लोग तो आएंगे ही आएंगे, इसमें कोई दिक्कत ही नहीं है। अब अगर Gandhi जी के बारे में यहाँ पर बात किया जाए तो थोड़े से और भी छोटे-छोटे फैक्ट्स हैं। जैसे Gandhi जी जो गए थे वो एस एस राजपूताना एक कह लीजिए क्रूज़ है उससे गए थे, तो एस एस राजपूताना से, राजपूताना से गए थे। Gandhi जी के साथ में और कौन लोग गए थे, तो Gandhi जी के साथ में गई थी सरोजिनी नायडू, तो this is Sarojini Naidu. हालांकि कांग्रेस के मेंबर बन के नहीं गई थी, ये वुमेन का रिप्रेजेंटेशन करने के लिए गई थी कि हम जो है महिलाओं को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो वुमेन रिप्रेजेंटेशन के तौर पर सरोजिनी नायडू गई थी। इसके अलावा Gandhi जी के सेक्रेटरी थे, कौन थे, महादेव देसाई, तो महादेव देसाई ये भी गए थे साथ ही में। इसके अलावा प्यारे लाल गए थे एक, तो this is प्यारे लाल गए थे। इसके अलावा मरी बेन गई थी, तो मरी बेन, अब ये मरी बेन जो थी वो एक्चुअल में ब्रिटिशर थी, ठीक है, और ये Gandhi जी से बहुत ज़्यादा जो होती है प्रभावित थी, इन्फ्लुएंस थी, और अल्टीमेटली इन्होंने भी गांधीगिरी स्टार्ट कर दी थी। तो ये बेसिकली Gandhi जी के स्टूडेंट थी। इसके अलावा Gandhi जी के लड़के वो भी गए थे, that is Devdas Gandhi, तो देवदास जी भी गए थे Gandhi जी के साथ। तो ये लोग थे जो Gandhi जी के साथ गए थे, तो ये तरीका था, ठीक है। सो ये पूरी की पूरी पार्टिसिपेशन के तौर पर चले जाते हैं। अब Gandhi जी जब जाते हैं तो ऑब्वियस ही बात है वहाँ पर जाएंगे तो किसी के यहाँ तो रुकेंगे ही। तो Gandhi जी लंदन में वहाँ पर उनकी एक स्टूडेंट रहती हैं, उनके घर में जा कर के मतलब स्टे करते हैं। तो Gandhi जी ने किंग्स हॉल में स्टे किया था, तो this is Kings hall में स्टे किया था। और यहाँ पर इनकी एक डेसिपल थी, इनकी स्टूडेंट थी, क्या नाम था इनका, उनका नाम था म्यूरियल। तो this is Muriel Lister, इनका नाम था Muriel Lister. State PCS examination में ये सब पूछी जाती हैं चीज़ें, इसलिए ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पर होता क्या है, अब यहाँ पर अगर देखेंगे तो बातें क्या-क्या हो रही हैं, ध्यान से समझिएगा because this is again very important. सबसे पहले बातें आती हैं कि यहाँ पर रिजर्वेशन को लेकर के, रिजर्वेशन बात करिए या फिर इसी को आप बोल सकते हैं रिजर्वेशन तो कहना खैर गलत होगा, यहाँ पर बातें हो रही थी सेपरेट इलेक्टोरेट को लेकर के, तो this is separate electorate. अब देखिए सेपरेट इलेक्टोरेट में बात किया जाए तो 1919 तक, 1919 तक किसको किसको दिया जा चुका था, मुस्लिम को दिया जा चुका है, इसके अलावा दिस, uh, सिख को दिया जा चुका है, इसके अलावा एंग्लो इंडियन को दिया जा चुका है। तो this is एक सेकेंड, यस, इसके अलावा एंग्लो इंडियन को दिया जा चुका है। अब यहाँ पर बातें ये हो रही थी कि Ambedkar साहब ये भी अपना पक्ष लेकर के पहुँचे थे कि हमें भी अब सेपरेट इलेक्टोरेट दे दिया जाना चाहिए। तो Ambedkar साहब ने यहाँ पर सेपरेट इलेक्टोरेट की बातें कही थी। क्यों? कम्युनल तौर पर इन्होंने नहीं, इन्होंने माइनॉरिटी के तौर पे कहा था कि हम लोग जो है वो डिप्रेस्ड सेक्शन से आते हैं और हमें जो होती है कम्युनल रिप्रेजेंट, मतलब कि माइनॉरिटी रिप्रेजेंटेशन दिया जाना चाहिए। तो Ambedkar साहब और Gandhi जी में यहाँ पर हो गया तू तू मैं मैं। तो Gandhi और Ambedkar को लेकर के यहाँ पर इशू हो गया, Ambedkar को लेकर के यहाँ इशू हो गया, और ये सेपरेट इलेक्टोरेट को लेकर के हुआ था। मतलब इनफैक्ट, uh, इशू कह भी सकते हैं, क्योंकि Ambedkar साहब को अगर जा रहे थे तो ऑब्वियस सी बात है पहले Gandhi जी से मिल करके ये सब बातों पे डिस्कशन कर लेना चाहिए था, सो that वहाँ पर एक सपोर्ट मिल जाए। लेकिन खैर यहाँ पर पहली तू तू मैं मैं हो गई और ये एक इशू सामने निकल करके आता है सेपरेट इलेक्टोरेट को लेकर के। और इस तरीके से, और खैर मुस्लिम लीग के साथ तो इशू होता ही रहता था, तो यहाँ पर कांग्रेस और मुस्लिम लीग का भी इशू हो जाता है, कांग्रेस एंड कांग्रेस मुस्लिम लीग का भी इशू होता है बेस्ड ऑन कम्युनल इलेक्टोरेट। तो कम्युनल इलेक्टोरेट को लेकर के यहाँ पर, यहाँ पर इशू हो जाता है। तो एंड में क्या होता है कि हमारे जो Gandhi जी हैं वो बिना किसी रिजल्ट के वापस आ जाते हैं बॉम्बे, बॉम्बे आ जाते हैं खाली हाथ, ठीक है। और यहाँ पर ये इशू होता है, लोग कहते हैं कि मतलब Gandhi जी जो गए थे वो बड़े विश्वास के साथ में कांग्रेस ने भेजा था इंडिया को रिप्रेजेंट करने के लिए, इंडिया के लिए एक कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म लाने के लिए भेजा गया था। तो Gandhi जी ने एंड में यही कहा था कि देखो मैं, ये बिल्कुल सही बात है कि मैं खाली हाथ आया हूँ, I have return back empty handed, लेकिन मैंने इंडियन फ्लैग को झुकने नहीं दिया है। मतलब वहाँ पर जा कर के मैंने जो भी बातें कही हैं that was again you can say कि ये इंडिया के कम्युनल, इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन के लिए काफ़ी अच्छी ज़रूरत थी और इस चीज़ को मैंने झुकने नहीं दिया है।
Gandhi ji वापस आकर के क्या करेंगे, वही हमारा जो सीडीएम था उसी को वापस से इन्होंने रीलॉन्च कर दिया। तो सीडीएम को रीलॉन्च कर दिया, लेकिन इस रीलॉन्च का कोई काम नहीं पड़ा। इसको बोलते हैं हम लोग सेकेंड सीडीएम के नाम से भी जानते हैं, सेकेंड सीडीएम। लेकिन देखिए यहाँ पर क्या था कि लोगों का अब जो विश्वास था वो टूटना शुरू हो गया था। क्यों टूटना शुरू हो गया था, जरा ध्यान से समझिएगा। Gandhi जी ने देखिए शुरू शुरू में आए थे तो सत्याग्रह वगैरह लेकर के आए थे, तो खूब बातें हो रही थी कि हाँ ठीक है, Gandhi जी का जो सत्याग्रह है वो काम बहुत अच्छा कर रहा है। लेकिन जो Gandhi जी का सत्याग्रह काम किया था वो लोकल लेवल पे किया था। सत्याग्रह इनका जो काम कर रहा था वो लोकल लेवल पे, जैसे कि चंपारण में काम किया था, ठीक है, बढ़िया काम किया। इसके अलावा अहमदाबाद मिल के केस में काम किया था, इसके अलावा आपकी बारदोली में काम किया था, है ना। तो ये जो है वो लोकल लेवल पे चीज़ें चल रही थी, तो ये सब लोकल लोकल चला था। हालांकि Gandhi जी के सत्याग्रह पर ही अब फेलियर बहुत सारे आ गए थे। फेलियर के नाम पर जैसे कि इन्होंने ये बोला था, जब एनसीएम चलाया गया था 1920 में, तो ये बोला गया था कि एक साल के अंदर अंदर में ही हम लोग आज़ादी पा जाएंगे, इंडिपेंडेंस पा जाएंगे। तो सबने कहा ठीक है, बहुत बढ़िया। तो अब उसके बाद से चौरी चौरा का एक छोटा सा कांड हो गया था, जिसके कारण से अल्टीमेटली इन्होंने इस चले चलाए मूवमेंट को बंद कर दिया था। दूसरी फेलियर निकल करके आती है जब सॉल्ट सत्याग्रह हुआ था। तो सॉल्ट सत्याग्रह में यहाँ पर भी एक तरीके से फेल्ड मूवमेंट के तौर पर ही निकल करके आया था कि इसमें भी कुछ अचीव खास नहीं हुआ था। फिर उसके बाद से जब सेकेंड Round Table Conference के लिए Gandhi जी को भेजा जाता है तो यहाँ पर भी ये फेल ही हो जाते हैं। तो कहीं ना कहीं लोगों के मन में एक जो विश्वास था वो टूटना शुरू हो गया था। और यहीं बैक साइड में कुछ रिवॉल्यूशनरी लोग थे जो बेसिकली बहुत ही अच्छा काम करना शुरू कर दिए थे और लोगों के मन में बहुत ज़्यादा जो है वो कह लीजिए कि भाग गए थे। अब जैसे कि बंगाल वाली जो अनुशीलन समिति थी ये बहुत तेज़ी से काम कर रही थी, रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटीज़ वगैरह कर रही थी। इसके अलावा भगत सिंह की जो पार्टी थी, भगत सिंह इनकी एच एस आर है, ये भी काफ़ी बढ़िया तरीके से काम कर रही थी। तो अब क्या है, ये लोग ज़्यादा ही फेम बटोरने शुरू कर दिए थे और लोगों का पार्टिसिपेशन यहाँ पर बहुत ज़्यादा होने लग गया था। इसके अलावा रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटीज़ में विद इन कांग्रेस ही कई बार बातें ये खटकने लग गई थी कि हमें करना है, क्या-क्या चीज़ें करनी चाहिए, किस-किस चीज़ को सपोर्ट करना चाहिए। जैसे कि स्वराजिस्ट पार्टी, स्वराजिस्ट पार्टी ये भी एक तरीके से कांग्रेस में ब्रेक ही लेकर के आ रही थी, लेकिन अल्टीमेटली जो हमारे मौलाना आज़ाद साहब थे उन्होंने किसी तरीके से दोनों को मिला करके रखा, क्योंकि इन्होंने पहले ही देख रखा था कि मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट पहले अलग हो चुके हैं, तो हमें ये काम वापस से दोहराना नहीं है। तो इस तरीके से अल्टीमेटली जो Gandhi जी की बातें थी वो कहीं ना कहीं एक साइड से फेल हो रही थी और वहीं पर रिवॉल्यूशनरी जो लोग थे ये लोग सपोर्ट में आ गए थे। अब यहाँ पर भगत सिंह को लोगों ने खो भी दिया था। भगत सिंह को खोने का गम बहुत ज़्यादा था लोगों के मन में, क्योंकि भगत सिंह जो है एक तरीके से कह लीजिए कि बहुत ही तेज़ी से एक उभरता हुआ सितारा बने हुए थे और लोगों के मन में ये भी आ गया था कि Gandhi जी ने भगत सिंह को बचाया नहीं है और इसी कारण से रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटीज़ जो है वो रुक सी गई हैं। तो ये एक इशू हो गया था और यहाँ से अब जो कॉमन पीपल था, जो आम आदमी था, उसको समझ नहीं आ रहा था कि यार अब करें क्या। तो ये बेसिकली बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो गया था, तो डायरेक्शनलेस भी हो ही जाते हैं खैर। और इस तरीके से अब जब ये Gandhi जी वापस आकर के सेकेंड राउंड का सीडीएम स्टार्ट करते हैं तो इनको कुछ खास पार्टिसिपेशन मिल नहीं पाता है, लोग जो है इसमें आते नहीं हैं। और इस दौरान में जो ब्रिटेन था, जो ब्रिटिश लोग थे, बेसिकली जो पावर ब्रिटिश इंडिया वाली, इसने फिर शिकंजा कसना भी शुरू कर दिया था। और जैसे ये सेकेंड राउंड सीडीएम स्टार्ट होती है, वापस से जो बड़े-बड़े नेता हैं, जैसे कि आपके Gandhi जी हो गए या फिर नेहरू हो गए, है ना, जवाहरलाल नेहरू हो गए, या फिर खान अब्दुल गफ्फार खान हो गए, या फिर, अ, जो और तेज बहादुर सप्रू, इन लोगों को फिर से वापस से अरेस्ट कर लिया जाता है। इसके अलावा कांग्रेस को इलीगल घोषित कर दिया जाता है। कहा जाता है कि इसमें अब जो भी चीज़ें होंगी वो इलीगल मानी जाएंगी और कोई भी एक्टिविटी होगी तो तुरंत ही उसका एक तरीके से कह लीजिए कि तुरंत ही इनको, अ, अरेस्ट कर लिया जाएगा। तो ये सेकेंड राउंड, ये सीडीएम का केस चल रहा था। अब इस सेकेंड राउंड सीडीएम में लोगों को ब्रेक करने के लिए यहाँ पर एक बहुत बड़ा इवेंट हो जाता है और वो हो जाता है मैकडोनल्ड अनाउंसमेंट। तो this is McDonald announcement, या इसी को बोलते हैं हम लोग कम्युनल, कम्युनल पैक्ट। तो this is communal pact. यहाँ पर इन्होंने क्या कहा था, इन्होंने अनाउंसमेंट्स कुछ कर दी थी। कौन किया था? रैमजे मैकडोनल्ड। तो this is Ramsay MacDonald, एक सेकेंड, यस, तो रैमजे मैकडोनल्ड ने यहाँ पर कुछ अनाउंसमेंट्स की थी और वो भी कम्युनल तौर पे की थी। क्या कहा था यहाँ पर? इन्होंने कहा कि जो मुस्लिम है, this is मुस्लिम, इसके अलावा सिख और जो दलित्स हैं, इन लोगों को अब सेपरेट इलेक्टोरेट दिया जाएगा। तो this is separate electorate. तो बेसिकली जो Ambedkar साहब सेकेंड राउंड टेबल में कह रहे थे वही यहाँ पर अब सच हो गया था। और इस बात को लेकर के अब ये समझ में आ गया था कि पहले तो मुसलमानों को हिंदुओं से अलग किया गया, सिखों को अलग किया गया, अब दलित्स को भी अगर अलग कर देंगे तो पूरा का पूरा जो हिंदू समाज है या फिर कह लीजिए कि पूरा जो इंडिया है, जो, अ, यूनिटी के बारे में बातें हो रही थी, वो एक तरीके से शैटर्ड हो जाएगा, छोटे-छोटे टुकड़ों में बट जाएगा, और वो भी जात धर्म के आधार पर। इस चीज़ को Gandhi जी ने देखा और Gandhi जी ने ऑब्जर्व किया। अब देखिए, ये जो Gandhi जी ने ऑब्जर्व किया वो अगर आज के टाइम में आप देखेंगे तो आप कह सकते हैं कि अपने आप में बहुत बड़ा ये ऑब्जर्वेशन था। इनफैक्ट आज के डेट में अगर देखेंगे so there are separate states जो कि इंडिया से ही टूट करके निकले हैं, जैसे पाकिस्तान, बांग्लादेश। तो ये लोग और हमारे जो नेबरहुड में, अ, this, अ, म्यांमार है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर जाति धर्म के आधार पर बहुत ज़्यादा वायलेंस होता है। नो डाउट इंडिया में भी वायलेंस होता है, बट इंडिया में the degree of violence कहीं ना कहीं कम है, क्योंकि जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है वो सबको बांध के रखा हुआ है।
तो अब यहाँ पर हिंदू मुस्लिम रॉयट्स वगैरह होते ज़रूर हैं, लेकिन दे आर इंटरनल फाइट्स, वो इंटरनल फाइट है, कभी भी ये इंटरनेशनल मुद्दा नहीं बनने पाया है। अब जैसे अगर पाकिस्तान में बात किया जाए तो वो इंटरनेशनल मुद्दा बन चुका है, म्यांमार में रोहिंग्यास के बारे में बात करें तो इंटरनेशनल मुद्दा बन चुका है, लेकिन इंडिया की जो इश्यूज है they are not internationally recognise, they are just internal issues. और खैर यहाँ पर थोड़ी मोड़ी तो देखिए बातें हो ही जाती हैं, चार बर्तन जहाँ रहेंगे वहाँ पर खनकेंगे तो ज़रूरी, तो ये इंटरनली जो होता है उसको देख भी लिया जाता है, कोई बहुत बड़ा इशू नहीं बनने पाता है। लेकिन Gandhi जी जब इस चीज़ को ऑब्जर्व करते हैं तो ये फास्ट ऑन टू डेथ, तो ये फास्ट ऑन टू डेथ पे चले आते हैं। और अब यहाँ पर ये कहते हैं कि यार ये, ये जो सेपरेट इलेक्टोरेट है हमारे जीते जी तो नहीं होने पाएगा। Gandhi जी उस समय रहते हैं येरावाड़ा जेल में, येरावाड़ा जेल में, और यहाँ पर जब फास्ट ऑन टू डेथ होती है तो भाई सीधी सी बात है, रिस्पेक्ट तो लोगों के मन में था ही Gandhi जी को लेकर के, ठीक है थोड़ी मोड़ी ऊपर नीचे होती है लेकिन रिस्पेक्ट होती है। इस चीज़ को जब ऑब्जर्व किया जाता है बाकी कांग्रेस मेंबर्स और बाकी लीडर्स के द्वारा, तो अल्टीमेटली Ambedkar जी को मनाना शुरू होता है, Ambedkar जी को। अब ये होता है, Ambedkar जी भी कहते हैं कि भाई Ambedkar जी भी गलत नहीं है, क्योंकि भाई ये डिप्रेस्ड क्लास का रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं, बहुत सारे लोगों की आशाएं इनसे जुड़ी हुई हैं, अगर ये चुप मार करके बैठ जाएंगे तो ऑब्वियसली वो कहीं ना कहीं पूरे एक सेक्शन, पूरे एक कम्युनिटी को जो है कहीं ना कहीं वो उनका गला काटा जा रहा है। तो Ambedkar जी भी गलत नहीं है और Gandhi जी भी गलत नहीं है, और इन दोनों की ही बातों को अल्टीमेटली क्या था कि एक बार दोनों आपस में कम से कम बात तो कर लें ताकि कोई ना कोई एक उपचार निकल जाएगा। तो बेसिकली इन दोनों लोगों की एक टॉक होनी बहुत ज़रूरी थी, और इस टॉक को अरेंज करने पहले सबसे बड़ा ज़रूरी काम हो गया था कि आखिर में ये टॉक हो तो कहाँ हो, कैसे हो। और इस टॉक को कराने के लिए फिर अल्टीमेटली लोग आगे आते हैं और इसमें मदन मोहन मालवीय जी और राजेंद्र प्रसाद जी, ये दो लोग जो है वो काफ़ी अच्छा रोल प्ले करते हैं और इन दोनों लोगों को एक टेबल पर लेकर के आते हैं यरावाड़ा जेल में। तो यरावाड़ा जेल में ही यहाँ पर मीटिंग होती है दोनों लोगों के बीच में, और अल्टीमेटली कुछ निगोसिएशन के बाद में अल्टीमेटली यहाँ पर Poona Pact पास होता है। इसे हम लोग बोलते हैं Poona Pact, this is Poona Pact, ठीक है। Yerwada jail is in Poona. तो यहाँ पर जो होता है Poona Pact अल्टीमेटली पास होता है, जो कि इस, अ, Ambedkar साहब और Gandhi जी के बीच का ही पैक्ट रहता है। अब यहाँ पर बातें क्या होती हैं, पहली चीज़ ये कही जाती है कि जो प्रोविंसेस होंगे, प्रोविंसेस होंगे, ध्यान रखिएगा यहाँ पर बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट निकल के आएगा रिजर्वेशन का। प्रोविंसेस में दलित्स के लिए रिजर्व सीट की गई थी, रिजर्व सीट या फिर जिसको बोल सकते हैं आप रिजर्वेशन, तो रिजर्व सीट की गई थी। और कितनी सीट की गई थी, 148 सीट रिजर्व की गई थी।
इसके अलावा सेंटर में, यूनियन में, यूनियन में भी दलित का रिप्रेजेंटेशन रहेगा। यहाँ पर जो सीटें रिजर्व की गई थी वो 18% की गई थी, तो 18% reservation in the seats in the union और 148 सीट जो होता है रिजर्वेशन किया गया था दलित्स का। यहाँ से अगर आप एक कंसेप्ट देखें कि आखिर में जो रिजर्वेशन का कंसेप्ट आया है, रिजर्वेशन का कंसेप्ट आया कैसे आया है, मतलब किस चीज़ को लेकर के आया है, क्या ये पॉलिटिकल है या क्या ये सोशल है या क्या ये इकोनॉमिक है। तो अगर आप देखेंगे so this is political reservation. तो जो शुरुआत हुई थी रिजर्वेशन की वो पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन के लिए हुई थी। वो बात दूसरी है कि आगे जा करके जब मंडल कमीशन बनी थी तो ओबीसी को भी दिया गया था और ओबीसी को जो रिप्रेजेंटेशन दिया गया था वो सोशियो इकोनॉमिक बेसिस पर दिया गया है, सोशियो इकोनॉमिक बेसिस पर। और ईडब्ल्यूएस अभी रिजर्व रिसेंट में दिया गया है, तो ईडब्ल्यूएस के लिए जो रिजर्वेशन बनाई गई वो कैसी है, this is economic basis. तो अगर इनकेस क्वेश्चन आता है आपके, हालांकि ये पॉलिटी में ही क्वेश्चन इस तरीके का बनेगा आपसे, क्वेश्चन अगर आता है कि इंडिया में किस तरीके, what is, what are the basis on which we are, मतलब government of India is providing reservation, तो आप बताएंगे political, socio economic and economic, ठीक है। और इनफैक्ट सोशल भी अब तो बोल ही सकते हैं क्योंकि इकोनॉमिक अलग हो गया तो सोशल तो अलग हो ही जाएगा। सो इस तरीके से हमारे पास रिजर्वेशन के अलग-अलग जो है ग्राउंड हो गए हैं, अलग-अलग तरीके हो गए हैं जिस पे क्वेश्चन ऑब्वियसली बन सकता है। So this is basically the Poona Pact. ये थी आपकी Poona Pact जो कि अल्टीमेटली Ambedkar और Gandhi जी के बीच में हो गया था। एक चीज़ और यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि साइन करने में साइन कौन किया था, मतलब इस पैक्ट पर साइन कौन किया था। तो Ambedkar साहब तो रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं तो इन्होंने तो करना ही करना है, लेकिन Gandhi जी का है कि मैं अपने नाम पर साइन नहीं करूंगा। और यहाँ पर कांग्रेस की ओर से मदन मोहन मालवीय जी ने साइन किया था। तो ये लोग थे बेसिकली जो साइन किए थे और अल्टीमेटली ये Poona Pact फिर फाइनल हो गया और अल्टीमेटली दोनों के बीच में जो भी इश्यूज आ रखे थे उस इश्यूज को भी दूर कर लिया गया था। तो ये तरीके थे आपके जहाँ पर इस, आ, मतलब सेकंड Round Conference की एक तरीके से बातें निकल के आ गई और जो रैमजे मैकडोनल्ड ये कम्युनल अवार्ड जो था कहीं ना कहीं उस चीज़ को दूर किया जा सका था। अब यहाँ पर देखिए Gandhi जी एक बात तो समझ गए थे कि यार ऐसा है कि हरिजन के लिए हमें अब कुछ काम करना पड़ेगा, because अब जहाँ कहीं पर भी लोगों के मन में था कि यार हरिजन को सपोर्ट नहीं मिल रहा है या केवल Ambedkar ही है जो हरिजन को सपोर्ट कर रहा है, तो Gandhi जी ने ये कहा अब से मैं पूरी ज़िंदगी भर केवल हरिजनों की सेवा में ही लगाऊंगा। और इस तरीके से इन्होंने अपना एक बहुत पहले इन्होंने अपना एक, अ, डिप्रेस्ड क्लास सोसाइटी बना करके रखा था। तो डिप्रेस्ड क्लास सोसाइटी जो बना के रखी गई थी उसका नाम बदल करके हरिजन सेवक संघ कर दिया गया। तो this is Harijan Sevak Sangh इनका नाम कर दिया गया था और यहाँ से हरिजनों के लिए ये काम करना शुरू कर दिए थे।
इसके जो हरिजन सेवक संघ के जो प्रेसिडेंट बनाए गए थे वो बनाए गए थे, प्रेसिडेंट का नाम भी ध्यान रखिएगा because this is important, ये बनाए गए थे घनश्याम दास बिरला, तो दी जी डी बिरला के नाम से भी जाना जाता है, घनश्याम दास बिरला ये बनाए थे। इसके अलावा हरिजनों की सेवा के लिए इन्होंने अपना एक व्रत किया था, यानी एक फास्ट किया था, और इस फास्ट को जाना जाता है हरिजन सेवा फास्ट के नाम से। तो this is Harijan Seva fast, और ये फास्ट किया गया था 21 डेज़ का, 21 दिनों का इन्होंने व्रत किया था, और ये कहा था कि अब मेरी पूरी ज़िंदगी हरिजनों की सेवा में ही अब जाएगी, और इस तरीके से यहाँ पर सीन हो गया था। लेकिन ऑब्वियस सी बात है, Gandhi जी हैं कहाँ पर? Gandhi जी फ्री थोड़ी ना हुए हैं, Gandhi जी अभी भी येरावाड़ा जेल में ही हैं, यहीं से इनका सारा कार्यक्रम चल रहा है। तो यहाँ पर येरावाड़ा जेल में अब सीधी सी बात है 21 दिन फास्ट करेंगे तो 21 दिन फास्ट करेंगे तो सीधी सी बात है बूढ़ी बॉडी है तो सीधी सी बात है ये बीमार पड़ ही जाएंगे। तो अल्टीमेटली Gandhi जी बीमार पड़ जाते हैं, और बीमार पड़ने के कारण से Gandhi जी को जेल से फ्री कर दिया जाता है। तो जेल से ये फ्री हो गए हैं, ठीक है। और फ्री होने के बाद में अल्टीमेटली इन्होंने क्या किया था, अभी पुराना सीडीएम चल रहा है इनका, जो सेकेंड राउंड सीडीएम चल रहा है वो ऑन पेपर तो कहीं बंद तो हुआ ही नहीं है। तो अल्टीमेटली हुआ क्या कि 12 हफ्तों तक ऐसे ही ये नदारत चलता रहा, मतलब कि डेड फॉर्मेट में चलता रहा। और अल्टीमेटली 1 अगस्त 1933, समझ रहे हैं, एक साल तक ऐसे ही चलता रहा है। वन फर्स्ट अप्रैल 1933 तक ये ऐसे ही चलता रहा, और अक्टूबर 1933 में जा करके ऑफिशियली ये कांग्रेस के द्वारा विड्रॉ करा दिया गया था कि हाँ ठीक है, विथड्रॉन हो गया है, अब ये सीडीएम बंद हो गया है। तो एक तरीके से जो सीडीएम चला था वो डेड फॉर्मेट में चला था, और एक तरीके से आप ये बोल सकते हैं कि इंडिविजुअल था, ये इंडिविजुअल Gandhi जी का सीडीएम था, कोई भी इसमें पार्टिसिपेट करने नहीं आया था। तो इस तरीके से सीन हुआ था। अब यहाँ पर अल्टीमेटली ये जो पूरी बातें होती हैं उसके बाद से हमारे सुभाष चंद्र बोस साहब हो गए, जो कि बहुत तेज़ी से राइज कर गए हैं। सुभाष चंद्र बोस साहब के बारे में हम लोग कहानी पढ़ेंगे, सो आपको वहाँ पर आइडिया लगेगा कितने मतलब कितनी महान हस्ती हैं। और इनफैक्ट, इनफैक्ट बोस पर एक सीरीज़ भी बनी हुई है, ऑल्ट बालाजी की एक सीरीज़ बनी है, you can watch that series, there are I guess 8 और 9 एपिसोड्स। तो आपको बोस की ज़िंदगी के बारे में काफ़ी कुछ पता चल जाएगा। So that is the thing, you can watch that. इसके अलावा हमारे विट्ठल भाई, विट्ठल भाई जी थे, विट्ठल, ठीक है, जो भी है, विट्ठल भाई जी थे, इन्होंने, इन दोनों लोगों ने बेसिकली क्या है, Gandhi जी को फेल्ड लीडर घोषित कर दिया। ये कह दिया कि Gandhi जी अब एक फेल्ड लीडर हैं। तो ये तरीका अपनाया गया था। Gandhi जी ने हरिजनों की सेवा के लिए क्या-क्या किया था, हम लोगों ने देखा कि इन्होंने एक डिप्रेस्ड, अच्छा डिप्रेस्ड नहीं, इनकी सोसाइटी का नाम एक जरा ध्यान से समझ लीजिएगा, डिप्रेस्ड क्लास नहीं, डिप्रेस्ड क्लास तो है ही, इन्होंने ऑल इंडिया एक, एक सेकेंड, यस, इन्होंने एक ऑल इंडिया untouchable, all India untouchable league बना रखा था। और ये बनाया गया था कब? वही एनसीएम के दौरान में ही हम लोगों ने देखा था, अनटचेबिलिटी को रिमूव करने के लिए इन लोगों ने बना रखा था। और इसी का वापस से नया नाम कर दिया गया था, इसी को कह सकते हैं कि रीस्ट्रक्चर कर दिया गया था हरिजन, हरिजन सेवक संघ में। और यहाँ से इन्होंने एक हरिजन मैगजीन भी निकाली थी, हरिजन मैगजीन भी पब्लिश की थी, ठीक है। और इस तरीके से सीन हो गया था। क्लियर हो गया क्या चीज़ है। और ठीक है, इसके बाद से क्या होता है, थर्ड Round Conference हो जाती है, क्योंकि अभी थर्ड राउंड बचा हुआ है। थर्ड राउंड जो होती है, इसको मैं यहीं पर लिख देता हूँ, ठीक है। थर्ड Round Table Conference होती है और ये थर्ड टेबल काउंटर जो कॉन्फ्रेंस है वो 17 नवंबर 1931 से लेकर के 24 दिसंबर 1931 तक चलती है। सॉरी, this is 32, 32 तक चल रही है। 32 से स्टार्ट होती है और 32 में ही फिनिश हो जाती है। तो ये आपका जो होता है थर्ड राउंड होता है। यहाँ पर भी कांग्रेस पार्टिसिपेट नहीं करती है, कांग्रेस यहाँ से बाइकआउट की रहती है। इसके अलावा 45 डेलीगेट्स यहाँ पर आए रहते हैं, 45 डेलीगेट जो कि अपने आप में बहुत कम रहते हैं। और Ambedkar साहब, this is Ambedkar साहब और सप्रू जी, this is Sapru, इन दोनों लोगों ने यहाँ पर पार्टिसिपेशन किया था। इसके अलावा हमारे जिन्ना साहब ने भी जो है पार्टिसिपेशन किया हुआ था। तो कई बार क्वेश्चन ये भी पूछता है कि कौन तीनों लोगों, मतलब कौन जो है वो सारे मीटिंग्स, सारे Round Table Conference अटेंड किया है। तो Ambedkar साहब, सप्रू साहब और जिन्ना साहब ने सारे, और in fact Annie Besant, this is Annie Besant, इन्होंने सारे जो तीनों Round Table Conferences हैं उनको पार्टिसिपेट किया हुआ था। क्लियर हो गया क्या चीज़ है। तो ये हम लोगों ने देखा Round Table Conferences के बारे में जितनी भी डिटेल हो सकती है, whatever it can be, we have already discussed, ठीक है। हम लोगों ने सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस कर लिया। अब चलिए फटाफट देख लेते हैं जरा कुछ रिटर्न फॉर्मेट में। तो Round Table Conference, it was a series of three conference conducted by Labour Party led British government to deliberate upon and bring upon constitutional reform. ये तीन मीटिंग हुई थी 1930 से लेकर के 32 के बीच में, और ये लंदन में हुई थी। आगे अगर बात किया जाए तो हमारे पास फर्स्ट Round Table Conference आती है। It was, there were increasing demand of granting dominion status to India among certain section of British policy. तो इन पर भी एक दबाव बन गया था। फ्रीडम मूवमेंट ये फुल स्विंग में चल रहा था, सीडीएम के नाम पर, स्वराज के नाम पर, सेल्फ रूल के नाम पर। The conference were based on recommendation of Mohammad Ali Jinnah to Lord Irwin, उस समय के जो वायसराय थे, और उस समय जेम्स मैकडोनल्ड ये थे उस समय के प्राइम मिनिस्टर। और साइमन कमीशन की रिपोर्ट तो खैर आ ही रखी थी। तो ये पहली बार था जब इंडिया और ब्रिटिश ये दोनों इक्वल्स के तौर पर बैठे थे एक साथ में। पार्टिसिपेंट्स के नाम पर अगर देखा जाए तो 58 पॉलिटिकल लीडर ब्रिटिश इंडिया थे, 16 delegates from natively princely state थे और 16 delegate from the three British political parties भी थी।
जो कि हमारे लिए बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है, याद रखना। देखिए अपने आप में बहुत सारे मेंबर हैं, मतलब in fact 32 and 58 and these are 90 participants हैं जो किसी काम के लिए हैं, कोई मतलब नहीं है इसको पढ़ने का। इंडियन नेशनल कांग्रेस ने पार्टिसिपेट नहीं किया था, जैसा कि हम लोगों ने ऑलरेडी देख लिया है। बाकी और ब-, ये लोग तो इम्प्रिजन भी थे, इस वजह से इन्वॉल्वमेंट भी नहीं हो पा रहा था। अमंग द ब्रिटिश इंडिया कौन लोग थे, जैसे कि मुस्लिम लीग, जिन्ना और आगा खां, यहाँ से पार्टिसिपेशन था। हिंदू महासभा से मुंजे और जयकर ने किया था। जस्टिस पार्टी सिख थे, सरदार संपूर्ण सिंह ने किया था। लिबरल, पारसीज और Christians, Anglo Indian, K T Paul, Europeans, landlords, labour, women, university, Sindh, Burma और भी बहुत सारे लोगों ने पार्टिसिपेट किया हुआ था। क्या क्या डिस्कशन हुआ था यहाँ पर, वही फेडरल स्ट्रक्चर को लेकर के, प्रोविंशियल कॉन्स्टिट्यूशन, सिंध और नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर को लेके, minority, defence services, franchise, executive responsibility और इनफैक्ट Ambedkar साहब ने यहाँ पर अनटचेबल के लिए भी सेपरेट इलेक्टोरेट की डिमांड कर दी थी। तेज बहादुर सप्रू, इन्होंने भी जो है ऑल इंडिया फेडरेशन के आइडिया को आगे बढ़ाया था, जो कि मुस्लिम लीग के द्वारा सपोर्ट किया गया था। तो ये सारी चीज़ें थी। अगर बात करें कि अल्टीमेटली होता क्या है, तो फर्स्ट राउंड टेबल ये 19 जनवरी 1931 तक जाता है। Although many principle of reform were agreed upon, लेकिन कुछ खास यहाँ पर इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती है। कांग्रेस जो होती है वो अपने सीडीएम को ही आगे बढ़ाने में लगी हुई थी, तो इस तरीके से ये जो है फील्ड मूवमेंट के रूप में सामने आता है। और इस तरीके से ब्रिटिश गवर्नमेंट ये समझ गई थी कि कांग्रेस के बिना ये कुछ भी हम लोग अचीव नहीं कर पाएंगे, और इसलिए अल्टीमेटली Gandhi Irwin Pact होता है दिल्ली डिक्लेरेशन के नाम पर। दिस इज आल्सो इंपॉर्टेंट, ये दिल्ली डिक्लेरेशन के नाम से भी जाना जाता है। कई बार इसको दिल्ली डिक्लेरेशन के नाम पर भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अल्टीमेटली जब रिजेक्शन होता है तो अब सीडीएम मूवमेंट के बाद जो 11 डिमांड्स मांगी गई थी हमारे Gandhi जी के द्वारा, उनको लेकर के ये होता है कि चलो ठीक है, अब दोनों लोगों के बीच में एक मीटिंग हो जाती है। तो मीटिंग में क्या हुआ था कि सेकंड Round Table Conference जो कि लंदन में होनी है, उसके लिए कहा गया कि चलो ठीक है आप आ जाइएगा। सॉल्ट सत्याग्रह को रोकने की बात कही गई थी और जो भी प्रिजनर्स हैं वो इंडियन पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं उनको छोड़ने की बात हो गई। Irwin wanted the issue to come to an end. Gandhi ji release from prison 1931 और फिर उस समय Sardar Vallabh Bhai Patel authorise Gandhi to hold talk with Irwin. कई लोगों ने यहाँ पर निगोशिएशन किए थे, मतलब कि एक साथ मिला करके लेकर के आए थे और इस तरीके से पहली बार इक्वल के तौर पर मीटिंग हो गई थी। फीचर्स के बारे में बात करें तो Round Table Conference के लिए इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है मान गई। INC will stop CDM, withdrawal of all ordinances that curb the activities of Congress, withdrawal of all prosecutions except violent crime, तो जो भी बाकी लोग थे उनको छोड़ दिया जाएगा, सॉल्ट टैक्स हटा दिया जाएगा और बाकी जो लोग भी सीडीएम में पार्टिसिपेट किए हुए हैं उन लोगों को भी रिलीज कर दिया जाएगा। रिजल्ट क्या हुआ? रिजल्ट तो खैर हम लोगों ने देख ही लिया क्या क्या चीज़ें हो गई थी, है ना। फिर उसके बाद से Gandhi Irwin Pact में डिमांड्स जो Gandhi जी ने नहीं मानी थी, कौन कौन सी चीज़ें नहीं मानी थी? पहला, public inquiry into political एग्जीक्यूसेस जो कि सप्रेशन ऑफ the movement. जैसे कि क्या है कि हम लोगों ने देखा था कि Gandhi जी का जो 11 पॉइंट एजेंडा था उसमें एक चीज़ बोला गया था कि जो भी स्पाई है या जो भी पुलिस है वो इंडियन पब्लिक के द्वारा कंट्रोल की जानी चाहिए, तो इंडियन पब्लिक ये कंट्रोल करेगी। यहाँ पर भी वही बातें कही गई हैं जिसको कि ऑब्वियस ही बात है कोई भी नहीं मानेगा। इसके अलावा भगत सिंह के भी डेथ सेंटेंस को इन्होंने Gandhi जी ने बोला था कि इसे कम्यूट कर दीजिए, इसे हटा दीजिए, लेकिन खैर इनको भी नहीं माना गया था। अगेन देखिए ये एक कंट्रोवर्शियल पॉइंट है जिसके बारे में कुछ बुक्स सपोर्ट करती हैं और कुछ नहीं भी करती हैं, तो आप केवल और केवल आपको आइडिया होना चाहिए ऐसा है। और बाकी हिस्ट्री में तो it all depends on the book and the writer, how the writer is proceeding with the content, उसके बारे में होता है। तो खैर इसमें बहुत ज़्यादा आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप बहुत ज़्यादा रिवॉल्यूशनरी हैं तो आप रिवॉल्यूशन खाली अपने एग्जाम और बाकी सेलेक्ट होकर एडमिनिस्ट्रेशन में दिखाइए। Don't, uh, just try to modify the history और don't just try to argue with the history, ठीक है। It is not going to help you in any way. आगे अगर बात किया जाए तो फिर सेकेंड Round Table Conference होती है, कम्युनल अवार्ड होती है और ये फिर सेंट जेम्स पैलेस में होती है। So this is Saint James Palace जहाँ पर ये मीटिंग हो रही है लंदन में। 7 दिसंबर से लेकर के 1 जनवरी तक होती है। पार्टिसिपेंट के तौर पर हम लोगों ने देख ही लिया है कि कौन-कौन जा रहे हैं। वुमेन के रिप्रेजेंटेशन के लिए एनी बेसेंट, सरोजनी नायडू और मीरा बेन गई थी। मीरा बेन ये वही हैं, ब्रिटिशर हैं जो बेसिकली, अ, डिसिपल बन जाती हैं Gandhi जी की। दलित के तौर पे ये लोग थे और इस तरीके से यहाँ पर आ जाते हैं। वायसराय वेलिंगटन आ रखे हैं इसमें, he was not in favour of Gandhi and Congress और ये डिप्रेस्ड क्लास के लिए फिर काम कर रहे थे। और इस तरीके से अच्छा यहाँ पर सैमुअल हॉक जो थे ये थे बेसिकली सेक्रेटरी, ठीक है। फिर अल्टीमेटली Gandhi जी की डिमांड होती है और ब्रिटिशर की भी डिमांड होती है, दोनों आपस में जो होता है क्रॉस चेकिंग होती है। रिजल्ट क्या निकलता है, Ambedkar साहब की जो डिमांड आती है दलित राइट्स को लेकर के, वो कहीं ना कहीं दोनों के बीच में फंस जाता है और इस तरीके से मीटिंग जो होती है वो फेल हो जाती है। एंड में क्या होता है, मास्टर स्ट्रोक आता है ब्रिटिश लोगों का रैमजे मैकडोनल्ड के कम्युनल अवार्ड के तौर पर और कम्युनल अवार्ड हो जाता है। डिक्लेरेशन क्या होती है सेकंड राउंड टेबल के एंड में, सेंट्रल ऑटोनॉमी दी जाएगी, प्रोविंशियल ऑटोनॉमी दी जाएगी, फाइनेंस, सिक्योरिटी, डिफेंस, वॉर और इंटरनेशनल इशू को लेकर के पार्लियामेंट और वायसराय होंगे जो डिसाइड करेंगे। अल्टीमेटली Gandhi जी वापस आकर के फिर से, अच्छा Gandhi जी कहाँ पर रुके थे, तो Gandhi जी के बारे में हम लोगों ने देख ही लिया था, किंग्स हॉल में रुके हुए थे। Gandhi जी रिटर्न आते हैं बॉम्बे में और वापस से फिर से अपनी जो ये, अम, सी डी एम वाली चीज़ थी वो स्टार्ट कर देते हैं और इस तरीके से इनको अरेस्ट हो जाती है। प्रेस, अब यहाँ पर अगर देखा जाए कि क्या-क्या सीन चल रहा है इंडिया में, तो प्रेस के बारे में अगर देखा जाए तो पूरा कंट्रोल आ रखा था गवर्नमेंट के हाथ में। हम लोगों ने देख ही रखा था कि प्रेस को रोका जा चुका था इन, इस दौरान में, ठीक है। और either way they have to be with government, या तो उनको जेल हो रही थी या फिर सेडिशन हो रही थी, क्योंकि ऑलरेडी हम लोगों ने देखा था कि 1910 में हम लोगों ने देख रखा था कि ऑफेंस एक्ट को लेकर के बना दिया गया था, सीक्रेट एक्ट बना दिया गया था, जिसमें प्रेस कोई भी अगेंस्ट the government वाली चीज़ नहीं बना सकती थी, ठीक है। और अगर कुछ लिखते हैं तो उनको जेल या फिर सेडिशन हो जाता था, जो भी आपको मन करे।
लॉ एंड ऑर्डर को अगर देखा जाए तो यहाँ पर पुलिस और एडमिनिस्ट्रेशन के साथ क्या चल रहा था, तो what happened to the councils and the committees, all सब कुछ बंद कर दिया गया था। लॉ एंड ऑर्डर जो होती है वो ऑर्डिनेंस के बेसिस पर चल रही थी और इस तरीके से सेडिशन और ऑर्डिनेंस की पावर को खैर आप लोग जानते ही हैं, और उस समय वायसराय के हाथ में ये सारी चीज़ें होती थी। Gandhi जी, Gandhi जी कहें देखो अब मेरी पावर, मैं तुमको दिखाता हूँ क्या पावर है मेरी। फोर्थ जनवरी 1932 को इन्होंने वापस से सीडीएम निकाला, लेकिन खैर कुछ मिला नहीं, रियल एक्टर नहीं थे, किसी ने ध्यान नहीं दिया और सीडीएम जो होता है अल्टीमेटली क्लोज हो गया। Gandhi और इनके जो लीडर्स थे जवाहरलाल नेहरू इंस्ट्रक्टर, इन्होंने क्या है कि Gandhi जी को डायरेक्टली अपोज नहीं किया था, लेकिन इन्होंने बोल दिया कि भाई अब no more drama please, CDM 2.0 ये काम नहीं किया आपका तो no more drama please. Gandhi ji ने अल्टीमेटली कहा कि मैं पॉलिटिक्स से अब रिटायरमेंट ले रहा हूँ, अब मैं पॉलिटिक्स में नहीं रहूँगा और अब मैं जीवन भर जो है आगे जाकर के कम्युनल अवार्ड जब आएगी तो मैं जीवन भर हरिजन के लिए सेवा करूंगा। Gandhi ji went to the Dalits, please do not demand for separate electorate, do not break divide the country, ऐसा इन्होंने अपील किया। वीक कांग्रेस क्या थी, अब ये बेचारे इनके पास में ना तो प्रेस है, ना डिफेंस है, ना आईआर है, ना तो ट्रेड है, कुछ भी नहीं है बेचारे। और अब Gandhi भी नहीं है, इन्होंने भी अपना अब पल्ला झाड़ लिया कि अब मैं डायरेक्ट पॉलिटिक्स में नहीं आऊँगा। और इनफैक्ट Gandhi जी ने उसके बाद से कांग्रेस की मीटिंग में पार्टिसिपेशन भी नहीं किया था। फिर आती है कम्युनल अवार्ड। कम्युनल अवार्ड के बेसिस पर मैक्स रैमजे मैकडोनाल्ड, इन्होंने क्या किया था, अगस्त में दिया था। और इस तरीके से यहाँ पर जो होता है लोथियन कमेटी के रिकमेंडेशन के बाद में इन्होंने रिजर्व सीट फॉर माइनॉरिटीज़ कर दिया था, जिसमें कि अब डिप्रेस्ड क्लास को भी मिल गया था जो, अ, सिस्टम है, ठीक है। और ये सीन हो गया था। Okay, now divide and rule policy यहाँ पर इनकी कंटिन्यू हो गई थी। सेपरेट इलेक्टोरेट जो होती है वो माइनॉरिटी को भी दे दिए गए थे और साथ ही साथ में वुमेन को भी दिए जाने पर चर्चाएं होने लग गईं। 16 अगस्त 1932 को कम्युनल अवार्ड आ जाता है और फिर 4 दिन बाद Gandhi जी नया ड्रामा स्टार्ट कर देते हैं, स्ट्राइक अगेंस्ट कम्युनलिज्म। और यहाँ पर इन्होंने क्या किया था, वही जेल में फास्ट वगैरह करना शुरू कर दिया। मीडिएटर आते हैं रिस्पेक्ट के नाम पर Gandhi Ambedkar के बीच में Poona Pact करा देते हैं और इस तरीके से यहाँ पर चीज़ें हो जाती हैं। मीडिएटर के तौर पे कौन-कौन है, मदन मोहन मालवीय हो गए, पुरुषोत्तम दास टंडन हो गए, राजेंद्र प्रसाद हो गए और राजगोपालाचारी जी हो गए। और ये चीज़ है। लेकिन क्वेश्चन ये होता है क्या Ambedkar सच में गलत थे? तो ऑब्वियस सी बात है Ambedkar जी गलत नहीं थे, because he was also representing to a section of the people, एक बड़े सेक्शन ऑफ the people को ये रिप्रेजेंट कर रहे थे, ठीक है। Poona Pact होता है 24 सितंबर 1932 को और doctor Ambedkar signed pact under, uh, pressure and big leaders जो होता है इन्होंने जो है, uh, कहीं ना कहीं Ambedkar साहब को भी डरा रखा था कि अगर Gandhi जी गए तो फिर अच्छा नहीं होगा आपके लिए। तो ये जो होता है कहीं ना कहीं Ambedkar साहब को भी एक, अ, डराया गया था। बड़ा क्वेश्चन ये होता है कि why Gandhi oppose separate electorate when it was, uh, turn of depressed, मतलब इससे पहले मुसलमानों के लिए जो भी चीज़ें हुई थी उसमें कुछ नहीं बोला था, सिख ने कुछ भी हुआ मतलब सेपरेट इलेक्टोरेट दिया था, इन्होंने कुछ नहीं बोला था, तो फिर ऐसा क्यों? बड़े क्वेश्चन यहीं पर आता है। यहाँ पर एक्चुअली क्या है कि all the reservation were signed before Gandhi to come India. तो जितने भी हुए थे 1909 में वो तो Gandhi जी के आने से पहले ही हो गया था, 1914 में Gandhi जी आए थे, तो इस समय क्या है सारे रिजर्वेशन पहले ही किए जा चुके थे। और बाद में Gandhi जी जब आते हैं तो ऑब्जर्वेशन के बाद में इन्होंने ये कहा था कि अब तो मैं नहीं टूटने दूंगा। और इस तरीके से Poona Pact हो जाती है, जिसके बारे में ऑलरेडी हम लोगों ने देख लिया है कि सीट जो होती है 71 से बढ़ा करके 170, 147 कर दी गई थी और 18% टोटल सेंट्रल लेजिस्लेशन में दे दिया गया था। इसके बाद से after Poona Pact Gandhi started working only for Harijans and Dalits, जिसके बारे में ऑलरेडी हम लोगों ने देख लिया है। फिर अल्टीमेटली क्या होता है, थर्ड Round Conference होती है जो कि 1932 में होती है। Ambedkar, तेज बहादुर सप्रू, सप्रू ने सारी ही मीटिंग अटेंड किया था। ये इसमें कुछ जगहों पे 45 मिलता है, कुछ जगहों पे 46 मिलता है। और अल्टीमेटली क्या होती है, राउंड टेबल जो होती है वो, अ, मतलब, अ, ख़त्म हो जाती है, फिटिंग फेल हो जाती है। Labour Party and INC refuse to attend, Ambedkar attended, Jinnah attend नहीं किए थे, ध्यान रखिएगा जिन्ना जी अटेंड नहीं किए थे। अ, शायद मैंने पहले बता रखा है कि जिन्ना ने अटेंड किया था, तो जिन्ना ने अटेंड नहीं किया था, ये ध्यान रखिएगा। और अल्टीमेटली अब क्या होता है, सारे Round Table Conference हो चुके हैं, वाइट पेपर रिलीज कर दिया जाता है। एक सेकेंड यार, यस, वाइट पेपर जो होता है वो रिलीज़ किया जाता है for the new constitutional reform, और जो कि अल्टीमेटली जो है वो पब्लिश किया जाएगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के नाम पर। और ultimately government of India act 1935 आ जाती है। ये कब आती है? साइमन कमीशन के recommendation, Nehru report, Jinnah formula, round table conference, white paper और लिनलिथगो रिपोर्ट के बाद में अल्टीमेटली साइन की जाती है। तो इस वजह से जितने भी पॉइंट्स हैं इन सब के पॉइंट को मिला करके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 आता है। इसमें, अ, 451 क्लॉज होते हैं, 15 शेड्यूल होते हैं। इनफैक्ट ये इतनी बड़ी डॉक्यूमेंट है कि हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, जो इंडिपेंडेंट इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, इसने भी कई सारे फीचर्स को इस 1935 वाले एक्ट से पिक किया हुआ है। अब जैसे ऑल इंडिया फेडरेशन ये हम लोगों ने पिक किया हुआ है, division of power, federal list, provincial list and concurrent list. Viceroy जो होती है उसके पास में रेसिडुअल पावर होगा, हालांकि इंडिपेंडेंट इंडिया के बाद में इस वायसराय को हटा करके पार्लियामेंट कर दिया गया। प्रोविंशियल ऑटोनॉमी दी जाएगी, डायरकी जो है प्रोविंसेस लेवल पे उसको हटा दी गई थी। गवर्नर जो होगा वो हेड ऑफ the executive होगा, सेंटर पे डायरकी रहेगी। बाकी फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशंस बना दिए गए थे, फेडरल कोर्ट बना दी गई थी, सेंट्रल बैंक बना दी गई थी। तो ये रिकमेंडेशंस वगैरह दी गई थी। इसके अलावा बर्मा को अलग कर दिया गया था। बर्मा को 1935 में, हालांकि रिकमेंडेशन साइमन कमीशन से ही चली आ रही थी और अल्टीमेटली बर्मा को सेपरेट कर दिया गया था 1935 एक्ट के द्वारा। उड़ीसा और सिंध को भी अब नई प्रोविंसेस बना दी गई थी, अलग किया गया था लेकिन अब नया प्रोविंस बना दिया गया था। तो ये थी आपकी 1935 की चीज़ें।
आगे हम लोग नेक्स्ट सेशन में बात करेंगे कि किस तरीके से इस पूरे के पूरे 1935 एक्ट के बाद से वापस से इलेक्शन कराए जाते हैं और इलेक्शन कराए जाने के बाद में क्या कुछ सीन होता है और किस तरीके से फिर ultimately second world war start होती है और उसमें कांग्रेस के मेंबर क्या करते हैं, कैसे आगे चीज़ें बढ़ती हैं, क्विट इंडिया मूवमेंट क्या होता है और फिर क्या कुछ आगे होता है। तो ये सारी चीज़ें हम लोग देखेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में। किसी को कोई डाउट रहेगा तो आप अपने डाउट को फिर ईमेल या फिर टेलीग्राम के थ्रू पूछ सकते हैं। दोनों की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। बाकी इस पीडीएफ मटेरियल को एक्सेस करने के लिए आप मेंबरशिप ले सकते हैं यूट्यूब पर, gs मेंबरशिप, और फिर ultimately you can access this material and some other videos also. So that is all for today. मिलते हैं हमने नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and thank you so much.